स्रावनी पुर्णिमा और रक्षा बंधन की आप सभी दर्सकों को धेर सारी सुपकामना है और आप देख रहे हैं ग्रैन धर्मा सनमार्ग स्रावन का महिना वैसे तो पूरा महिना ही खास है लेकिन जब पुर्णिमा तिति आती है तो रक्षा बंधन का तेवहार को लेकर पूरा धूम हो जाता है इस बार पुर्णिमा तिति दो दिन है 11 अगस्त को भी पड़ेगी रात की पुणिमा ब्रत की पुणिमा और 12 अगस्त को अशनान दान की पुणिमा है तो सावन पुणिमा पर सुमुहृत में अगर पवित्र नदी सरोवर में अशनान करें तो सरबोत्तम माना जाता है इस दिन अगर पित्रों का तरपन करें तो पित्री दे प्रशन्न होते हैं और पित्री दोस समाप्त हो जाता है तो इस मेहने में पभीत्रे नदी सरोवर में अस्नान करने से जाने अंजाने हुए पापों से मुक्ति मिल जाती है और इस दिन तीन सुभ योग बन रहे हैं रभी योग, आईसमान योग और सौभागे योग का तीन योग का अधभुत से योग बना हुआ है तो ऐसे में इस दिन का महत तो बढ़ जाता है तो पुर्णिमा तिथी के दिन चंद्रमा की पूजा का विसेश महत है चंद्रदोदे को विसेश महत दिया गया है इस बार स्रावन पुर्णिमा की तिथी 12 अगस्त की सुभ में ही समाप्त हो रहा है ऐसे में पुर्णिमा तिथी का चंद्रमा 11 अगस्त को उदित होगा तो स्रावन मां की पुर्णिमा का बरत 11 अगस्त को ही रखा जाएगा अब चुकि सुभा 5.48 से रभी योग शुरू होगा और इसके बाद आईसमान योग सुभा 6.53 से दोपहर 3.32 तक है सुभागे योग अगले दिन 11.34 तक रहेगा चुकि इस बार पित्री दोसों से मुक्ती पाने के लिए बिसे ससनान दान तरपन उपाई किये जाएंगे इसलिए इस दिन गीता के 11 अध्या या सब्त में अध्या का पाट किया जाए तो इससे भी पित्री दोसों से मुक्ति मिलती है पित्री को उनके जो उनको कस्ट हो रहा है उनसे उनको मुक्ष मिलकर बैकुंट धाम की प्राप्ति होती है तो इस दिन आप जुरतमन लोगों को भोजन, कपड़े, अन्न और जल का दान कर सकते हैं पित्रों की आत्मा को सांती मिलेगे और पित्री दोस्त की प्रेसानियों से भी बचेंगे संबह बहुत बरत रखें, भगवान सतनयान की कथा करवाएं घर पर, गुरु गरह के दोस्त भी कम होते हैं, विवाह की मुस्किले समाप्त होती है और गाय को हराचारा और मशलियों के निमित नदी या तलाब में आटे की गोलिया बना कर जरू डालें आप चाहें तो पंचियों के लिए दाने का व्यवस्था किसी पेड के नीचे कर दें, छट पर मत कीजेगा और चीटियों के लिए सकर और मिला हुआ आटा में आप कहीं पर डाल सकते हैं, उत्तम रहेगा पुर्णिमा तिथी के दिन पवित्र नदी और सरोवर में आस्था की डुक्की तो लगाई जाती है साथ ही इसी दिन अपने पित्र देवों के निमित नदी में काले तिल भी प्रवाहित किये जाते हैं, सुर्य देव को अर्द दे कर इस दिन सत्नायन भगवान की कथा सुनने का विधान है, ब्यक्ति के दुखों को समाप्त करता है, घर में सुख सम्रिद्धी बढ़ाता है, इस दिन कुछ खास प्रियोग किये जाते है सास्तु में पुरिमात इथी के दिन बहुत सारे प्रियोग करने के विधान है, खास कर तुलसी पूजन का विधान है, क्योंकि भगवान स्री हरी बिष्णु और मालक्षमी के संग तुलसी पूजन भी अवस्य करना चाहिए, और साम के वक्त एक घी का दिया जरूर जलाए इस दिन मालक्षमी को प्रसंड करने के लिए एक छोटा सा मंत्र जिसका जब जरूर करे रात में सोने के पहले तो ये मंत्र मालक्षमी को बुलाने का है, हलाकि हम डिस्किरिप्सिन में बिस्तार से दे देंगे, आप जरूर इस मंत्र का जब कीजिएगा रात में सोनी के पहले, कम से कम, पांच बार या तेरा बार घर के मुखे दरवाजे पर उमीद है, आपने अभी तक स्वष्टिक का चिर्न जरूर बनाया होगा और आम के पत्तों का तोरण भी लगाया होगा, नहीं लगाया है, तो साम तक जरूर कर ले क्योंकि घर में सुख सांती सम्रिद्धी इसी से बढ़ती है और निगेटिव उड़ जा दूर रहती है धनिया, सुखा धनिया याद रखिए सुखा धनिया और मिस्री या चीनी के दाने का भोग लगाईए बाद में इसको परसाद के रूप में पूरी परिवार के साथ खाईएगा आप चाहें तो धनिया की पंजीरी बना कर भी भोग लगा सकते हैं थोना सा लगाईएगा ताकि परसाद में खाके वो खत्म जागा बच जाता है तो पौधे में डाल दें उसका पेड़ हुगाएगा फिर आप पेड़ को मजे से खाईए कोई दिकत ने यह धनिया की पत्ति खाईएगा खाना बनाने में यूच कर सकते हैं तो आप अगर दिपावली के दिन चुकी आपने धनिया बोया होगा और उसका पेड़ भी निकल रहा होगा क्योंकि हमारे यहां तो निकल रहा है तो आज के दिन आपके पास एक मौका है धनिया को फिर से बोने का तो आप सुबह में ही इसको जल में भीगो कर रख दें धनिया के बीज को और मिट्टी को गीला करके रखिएगा अपने गमले में या अंगन में फिर आप साम के वक्त या साम के पहले तीन-चार बजे लगबग आप इस धनिया को अपनी क्यारी में बो दीजिए और बोने के बाद बैट कर मत बोईएगा खड़े ख़र या थोरा जुक कर बोईएगा मिट्टी को हलका सा कवर कर दें नियमीत रूप से हलका हलका पानी के शीचे डालते रहे वो पेड़ उगाएगा तो आप फ्रेस धनिया भी बो सकते हैं धनिया का बीज भी बो सकते हैं लेकिन इस दिन धनिया के तीन प्रियोग किये जाते हैं जो जीवन के मुश्किलों से आपको बाहर निकालेगा जीवन के हर कठनाईयों से आपकी रक्षा करेगा पहला प्रियोग पहला प्रयोग तो है कि एक मिट्टी का बर्तन ले ले उसमें थोड़ा सा धनिया, एक सिक्का रख दें, उसमें थोड़ा पानी डाल दें और इसको रहने दें पूरे पुनिमा के दिन रात। यानि पुनिमा के अगले दिन इस धनिया को अपने घर के गम्रे में बो दें सिक्के को पास में रख लें लाल कपड़े में बांध कर सम्हाल कर और जो आपने दिया है उसको दिया को आप कोई भी यूज में कर सकते हैं या सम्हाल कर रख लें फिर अगले बार उस दिया को फि सब्सक्राइब करूब ci कुछी दिनों में आपकी पर्शानिया समाफ्षT jayगी जब आपकी मनत पूरी हो जाए आपने मनत मांगी थी वह पूरी हो जाए links तब फिरसे आप पहनवान जी को जाकर धनिया का भोग लगा दीजिएगा तो आपके मननत भी उतर जाएगी वैसे आप धनिया के साथ मिश्री भी डाल सकते हैं वो और अच्छा होगा बैक्ति की फाइस होती है हर बैक्ति की जीवन में सो भागे बना रहे है तब नर और नारायन यानि भगवान स्री हरी और मालक्षमी एक साथ जिसमें तस्वीर में हो एक ही साथ जिसमें हो बहुत सारे घरों में क्या होता है आप भगवान स्री हरी विश्नु की पूजा करते ह तो मौलक्षमिस में नहीं होती लेकिन आज के दिन आपको दोनों ही जो एक साथ हैं ऐसे ही तस्वीर की पूजा करनी चाहिए फिर दक्षिना वर्ति संख की इस दिन पूजा करने का विधान है भगवान को पीले फल पीले कपड़े अगर स्वभागी की प्राप्ति की चाहत ह है तो और पीला अनाज अर्पित करें पीला अनाज में आप गहुम अर्पित कर सकते हैं और ऐस अकरने से सभी चीजों का दान कर दीजेगा जीवन में सुख संपत्ति सम्रिद्धी बढ़ती है आप चाहते हैं जौब अच्छा चले बैपसाय में आपकी बरकत हो धन समंदी समस्याओं को दूर करने के लिए आप तुलसी की पत्ते के माला बना कर स्रीहरी के गले में पहना दें तो आपके धन समंदी कस्ट दूर हो जाएंगे और संख से ही जला उनको अभी से कीजेगा जला भी से ये बहुत जरूरी है अब एक खास प्रयोग संतान अगर नहीं हो पा रही है संतान की मनत आप चाह रहे हैं आपकी संतान हो जाए तब भगवान विष्णु के बाल स्वरूप की पूजा करें आप राम जी के भी बाल स्वरूप की पूजा कर सकते हैं और उनको माखन मिश्री भगवान स्री किष्णी की भी पूजा कर सकते हैं और माखन जीवन में सुक्सो भाग बढ़ेगा उन्नती होती है प्रगती होती है और अगर आप पती पतनी एक साथ चद्रमा को अर्द दे तो उनका आसिरवात से देव गुरु के आसिरवात से जीवन भर अटूत रिष्टा बना रहता है चुकि अगर आप धन की मुश्किलों से बचन में निवास करें तो एक बात हमेशा याद रखिए आप धनिया भले ही मसाले में परियोग ना करें हो सकता यूझ करते हो या नहीं भी खा सकते हो लेकिन धनिया थोड़ा सा अपने घर में अपने किचन में जरूर रखें किसी बढ़ डबे में स्टोर करके उसको जरूर रखना चाहिए उसमें धनिया भी है दूसरा धनिया सुप को बढ़ाता है और एक मिट्टी के बरतन में थोड़ा सा धनिया अगर आपने दीपावली में प्रयोग किया है तो फिर उसी में थोड़ा सा धनिया आज के दिन और डाल दीजिए उसी पात्र में नहीं किया है तो ए धनिया जतने दिन पड़ा रहेगा, उतने दिन सुकून रहेगा, जो भी आपके घर की अथन का दान, अगर चंदर्मागरी वर हो, तब आप दूड़, चिनी, चावल का दान कर सकते हैं, अगर आपका चावल जरूर अर्पित कीजिएगा जीवन के समस्त परिसानिया दूर होगी मुस्किने समाप्त होगी मांसिक सुकुन बढ़ेगा सुक्सावभागे बढ़ेगा तो साम के वक्त पांच जगह दीपक जलाने का आज के दिन बिधान है पहला घर के तुलसी जी के पास दूसरा घर के मुखे दरवाजे पर तीसरा पवित्र नदी सरोवर में चौथा आपके पूजा जहां आप पास के कोई मंदिर है वहां पर जाकर जलाएं और अंतेम पीपल के नीचे क्योंकि मालक्सियों यही रहती है तो इस दिन जादा आप तिल और गुर का दान करते हैं या फिर कोई ना मिले लेने के लिए तो गाई को रोटी पर रखकर तिलगुर खिला सकते हैं या वैसे भी आप खिला सकते हैं सनी दोसों से मुख्ती मिलती है राहु के तुसांत हो जाते हैं और साड़े साती धहिया की मुश्किलों से भी बाहर आ जाते हैं कि आपका सूरी भी अच अच्छा हो जाता है उत्तम फल देने लगता है फिलाल आप से विदा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें कमेंट में हर हर महादेव चरूर लिखे धन्यवाद